आसनों का अभ्यास करते हुए अक्सर हम सांसों के ऊपर ध्यान नहीं देते और सांसों के साथ आसनों का तालमेल बिठाकर अभ्यास नहीं करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप आपको ठीक प्रकार से लाभ प्राप्त नहीं हो पाता है और कई बारी पेट में, छाती में या शरीर के अन्य किसी अंग में दर्द या भारीपन का अनुभव भी होने लगता है आसन करते हुए और फिर आपको तुरंत आसन से वापस आना पड़ता है। अब सबसे पहली बात जो आपको आसन करते हुए ध्यान रखनी है वो यह है कि सांसों के साथ अभ्यास का आसन का कैसे तालमेल बिठाया जाए। अब किस आसन में कैसे सांस भरनी है, कैसे छोड़नी है, कब रोकनी है, कब नहीं रोकनी, इसके लिए हर आसन का अलग-अलग निर्देश है। कौन से आसन में कब सांस भरनी और कब छोड़नी है, इसके लिए हमने जो लगभग सवा सौ से डेढ़ सौ आसनों की वीडियो बनाई है, उन हर एक आसन की वीडियो में यह बात बताई गई है कि कब सांस भरना है, कब छोड़ना है, कब रोकना है और कब साँसें सामान्य रूप से चलेंगी। पहली बात तो उन सब आसनों की वीडियोस, उन सब का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, एक प्लेलिस्ट बनाकर वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं और जो भी आसन की वीडियो देखें उसमें इस चीज़ की जानकारी दी हुई है। अब सांसों के साथ आसन जब हम करते हैं तो आसन के साथ सांसों का तालमेल बिठाने से शरीर के ऊपर क्या प्रभाव पड़ते हैं और क्या लाभ हैं उसके, इस चीज़ को पहले समझ लें। अब एक तो जब भी हम पीछे की तरफ जाएंगे, उदाहरण के रूप में आप अर्धचक्रासन कर रहे हैं, हाथ को कमर पे रखकर पीछे जा रहे हैं, या भुजंग आसन कर रहे हैं जिसमें आप अपनी पीठ को पीछे की तरफ मोड़ रहे हैं, तो इस आसन में सांस को भरते हुए पीछे जाना होता है या पीठ अपनी पीछे की तरफ मोड़नी होती है। क्यों मोड़नी होती है? क्योंकि जब आप पीछे की तरफ जा रहे हैं, अब खिंचाव आएगा पेट पे, छाती पे और गले पे। इन खिंचाव को और अच्छे से बढ़ाने के लिए सांस भर ली जाती है, जिससे फेफड़े अंदर से और फूल जाएं और छाती की मांसपेशियां और अच्छे से फूल पाएं और अपना काम ठीक से कर पाएं। जब पीछे जा रहे हैं तो ऐसे, इससे ये फेफड़े फूलेंगे, छाती और अच्छे से फूलेगी। और जब आगे जा रहे हैं पवन मुक्त आसन में, पादहस्त आसन में, पश्चिमोत्तान आसन में, इन आसनों में तो आपको सांस, या मंडूक आसन में, तो इन आसनों में आगे झुकने वाले आसनों में आपको सांस छोड़ते हुए आगे की तरफ झुकना है। क्यों झुकना है? क्योंकि आगे जब आप गए हैं तो अब आपका पेट भी दबेगा, छाती भी दबेगी, और ऐसे में यदि आप सांस भरते हुए आगे जा रहे हैं तो पेट ठीक से दब नहीं पाएगा, और सांस भरे हुए पेट में आगे की तरफ जाएंगे तो कई बारी अंदर दर्द भी होगा और अनावश्यक गैर ज़रूरी मांसपेशियों के ऊपर दबाव पड़ेगा जिसकी कोई भी ज़रूरत नहीं थी। तो हर आसन के साथ सांसों का तालमेल बिठाना बहुत ज़रूरी है, तभी उसका ठीक लाभ आपको प्राप्त हो पाएगा। इसी प्रकार से जब त्रिकोण आसन या अन्य कोण आसन या अन्य इस प्रकार की श्रेणी के आसन करते हैं साइड में झुकने वाले, तो इसमें आपको कहा जाता है पहले सांस भरिए, छोड़ते हुए नीचे जाना है, फिर यहाँ पे जितनी देर रुके हैं साँसें आराम से चलें, फिर सांस भरकर सीधे आइए, फिर सांस छोड़कर हाथ नीचे। तो इस प्रकार से हर आसन की एक पूरी विधि होती है, उसका पालन करना सबसे पहला नियम होता है अभ्यास करते हुए। अक्सर सांसों के ऊपर हम ध्यान नहीं देते हैं और केवल आसन ही करते रहते हैं। शरीर को अपने आगे कर दिया, पीछे कर लिया, दाएं बाएं झुका दिया या मोड़ दिया, कुछ लाभ उससे ज़रूर प्राप्त होगा, परंतु अभ्यास ठीक विधि से करें और उसके लाभ, गुणवत्ता, प्रभाव को बढ़ाने के लिए सांसों को उसमें ज़रूर जोड़कर अभ्यास करें।